हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi Note 10 Pro Max के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके हेडफोन के बारे में कि अगर आप लोगों के फ़ोन में हेडफोन काम नहीं कर रहा है तो कैसे आप लोग इन प्रॉब्लम्स को फिक्स करेंगे। ओके, सो देखिए, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। देखिए, कुछ बता रहा था मैं आप लोगों को कि इसमें प्रॉब्लम्स की बात करें, देखिए हेडफोन की प्रॉब्लम होगी तो जाहिर सी बात है वो तो हेडफोन की प्रॉब्लम आप खुद से सॉल्व कर सकते हैं, हेडफोन ख़राब नहीं रहना चाहिए। अगर देखिए प्रॉब्लम अगर फ़ोन की ना, ज़्यादातर यहाँ पे मुझे पता है कि ऐसे यूज़र्स आ रहे होंगे जो केबल वाला ब्लूटूथ में तो दिक्कत आती ही नहीं है, दिक्कत आती ही नहीं है। ओके, ज़्यादातर लोगों का दिक्कत कहाँ आ रहा होगा, ब्लूटूथ वाले एयरफोन यूज़ करे हुए और कनेक्ट नहीं हो रहा होगा, फिर साउंड नहीं आ रहा होगा एक्सेट्रा। तो सबसे पहले क्या करें आप लोग, फ़ोन को स्विच ऑफ करें, फिर स्विच ऑन करें, काफ़ी चांस है कि प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर फिर भी बात नहीं बनती तो सिंपली आप लोग क्या करें, फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करें, सर्च बार पे क्लिक करें और यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है रीसेट। घबराइए मत, रीसेट आप लोगों को सर्च करना है। जो पहला फीचर रहता है रीसेट का, इस पर क्लिक करेंगे हम और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन मिलता है ब्लूटूथ का, इस पर क्लिक करें और आप लोग को ब्लूटूथ को रीसेट कर लेना है। अब ब्लूटूथ को क्यों रीसेट करना है, देखिए गलत एक्टिविटी अगर ब्लूटूथ में कुछ भी हुई होगी, एड्रेस चेंज हो गया होगा एक्सेट्रा जो भी हुआ होगा, तो आप लोग उसको रीसेट कर लेंगे, फिर से डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोग की प्रॉब्लम भी डेफिनेटली फिक्स हो जाएगी। क्योंकि मुझे पता है कि इस वीडियो पे ऑडियंस किस टाइप का आ रहा है, ब्लूटूथ एयरफोन वाला ही आ रहा है, मुझे पता है। ओके, सो इस टाइप से आप लोग अपने फ़ोन में आ, ये प्रॉब्लम को हंड्रेड परसेंट सॉल्व कर सकते हैं। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.